बज आर चेप्टर करके आप 70 प्लस मार्क स्कोर कर सकते हो, अराम से, ओके कैसे है, देखो, mathematical logic आपको देता है total 8 मार्क, then इसका matrices total 6 मार्क, then इसके बाद आप ले लो pair of straight line 6 मार्क, then इसके बाद line and plane, then इसके बाद 10 मार्क, फिर इसके बाद अगर मैं बात को linear programming ये देता है total 4 मार 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, एक और chapter मैं आपको दूँगा, थोड़ा सको try करना पड़ेगा, बहुत सारे बच्चे डरते हैं, बर ये total 12 मार्क का है, और बहुत सारी चीज़े है, रहुल सर की already vectors का बना हुआ, वो भी देख लोगे, तो भी आपकी live जिंगा लारा हो जाएगी, और 20, 20 प्लस 10, 30, 30 प्लस 9, 30 प्लस 9 कितना हो गया, 39, और 39 प्लस 5 कितना हो गया, 44, 44 में अगर हम 12 प्लस करते हैं, तो कितना हो जाएग, 56, और 56, और भाई 20 मार्क्स आपके जो आपका practical था, जो आपने submit किया, तो उस पर जो मार्क्स मिले थे, तो 6, 5, 6, 7, मतलब 75 प्लस मार्क् स्कोर कर सकते हो, बस only 8 चेप्टर करके ये, और ये बाई देखो, अगर math कर रहे हो, तो ये सबसे easy चेप्टर माने जाते है, थोड़ा factor बहुत लोगों को थोड़ा बहुत लगता है, पर थोड़ी बहुत उसके जो tricks, सब चीज़े राहुल सर ने बताए, उसको भी follow करोगे तो ये marks अराम सा बिल जाएगा, तो बाई, 76 marks बहुत जादा होता है, इतने कम चेप्टर करके, तो ये चीज़े हमने बता दी, और क्या चाहिए, प्लीज डाउट जो भी है, comment box में लिखा और बताओ, thank you so, मस गई, जय हिन दोस्तों